Power BI के बारे में हमने बहुत कुछ सीख लिया, बेनिफिट्स देख लिए और अब इस वक्त हम Power BI को इंस्टॉल करने वाले हैं। तो आपने सबसे पहला काम क्या करना है, आपने अपना सिस्टम ऑन कर लेना। अगर आप मोबाइल पे देख रहे हैं तो please turn on your PC, क्योंकि हमारा ये कोर्स पीसी को ऑन करने से लेके आपको Power BI स्पेशलिस्ट बनाने तक है। तो आपने अगर अपना पीसी अब ऑन कर लिया तो ठीक, नहीं किया तो वीडियो को पॉज करें और प्लीज़ अपना पीसी ऑन करें और फिर Power BI को इंस्टॉल करें। बाकी लोगों के लिए हम कंटिन्यू करते हैं। स्क्रीन पे जाने के बाद यहाँ पे गूगल को आपने ओपन कर लेना है, यहाँ पे लिखना है Power BI। तो मैं यहाँ पे Power BI लिखता हूँ। Power BI लिखने के बाद आपके सामने ये इस तरीके से Power BI data visualization का लिंक ओपन हो जाएगा। आपने इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे Power BI जो है वो गेटिंग स्टार्टेड भी लिखा हुआ है and there are many other things जो आप यहाँ पे, अ, देख सकते हैं। ठीक है, तो Power BI क्यों यूज़ करना है, Copilot in Power BI and there are many other things Power BI से रिलेटेड जो हमारे पास मौजूद है। लेकिन आपने करना क्या है, आपने टॉप पे जाना है। टॉप पे जाने के बाद यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे जाना है, Power BI पे जाना है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास Power BI desktop, pro, premium, embedded and report server. तो आपके पास ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं Power BI की। ठीक है, अब आपसे रिलेटेड कौन सी प्रोडक्ट है हम उस पर काम करते हैं। पहले मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। आपने प्रोडक्ट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखना है Power BI desktop, pro, premium, embedded and report server. तो इसका आसान तरीका ये है कि मैं यहाँ पे Power BI पे क्लिक करूँ तो ऑब्वियसली मेरे पास जो लिंक ओपन होगा वो ये वाला हो जाएगा। But on the other side अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करूँ तो यहाँ पे प्राइसिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद मैं Power BI पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको क्लियरली नज़र आएगा कि आपके पास कुछ डिफरेंट वर्जन्स मौजूद हैं Power BI के, ख़ास तौर पे Power BI in Microsoft Fabric free account. अगर आपके पास Power BI Fabric account है माइक्रोसॉफ्ट का तो आप वहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि Power BI Microsoft का प्रोडक्ट है। Power BI Pro account है जिसके दस डॉलर पर मंथ है और इसके कुछ बेनिफिट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। ठीक है, फिर आपके पास प्रीमियम अकाउंट है। तो अगर आप बिल्कुल फर्स्ट टाइम सीख रहे हैं और आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी अभी नहीं चाहिए और आप ना ही पे, पे करना चाहते हैं तो आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको डिफरेंट किस्म की यहाँ पे प्राइसेस और आ रही होंगी, आपने और स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे more ways to use Power BI आपके पास आ जाएगा। आप यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 E5 अगर आपके पास वर्जन है जो एक एजुकेशनल वर्जन होता है, आप लर्न मोर पे क्लिक करने के बाद इसको ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का E5 वर्जन मौजूद है जो एक टीम्स के थ्रू मिलता है आपको, और ये बेसिकली या तो आपकी यूनिवर्सिटी के थ्रू मिलेगा या कंपनी के through, so you can check अगर आपके लिए अवेलेबल है। नहीं available don't worry about that. आपने क्या करना है, Power BI desktop and Power BI mobile ये दोनों फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। आपने डाउनलोड फ्री पे यहाँ पे भी क्लिक करना है। मैं इसको राइट क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ और ये मोबाइल ऐप है, अगर आप चाहें तो आप इसको भी लोड कर सकते हैं। तो बेसिकली अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, Power BI desktop के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड फ्री की ऑप्शन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो हमने यहाँ पे जैसे क्लिक किया तो ये हमें कहता है कि आपका माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन करके वहाँ से आपको Power BI हम देंगे। मैं कहता हूँ ठीक है, इसको ओपन कर दो। ओपन करने के बाद मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के अंदर ये Power BI Desktop आ गया है। इसका दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पे सर्च बार में माइक्रोसॉफ्ट स्टोर लिखें और अगर आपके पास विंडो 11 है तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, वरना आपकी जो सर्च बार है वो लेफ्ट साइड पे आ रही होगी। तो आपने ऐसे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर लिख लेना है। यहाँ पे भी आप Power BI लिखेंगे तो आपके पास सेम Power BI जो है वो इस तरीके से ओपन हो जाएगा। And this is Power BI Desktop. ठीक है, मैं यहाँ पे गेट पे क्लियर करता हूँ। जैसे मैं गेट पे क्लियर करूँगा, क्लिक करूँगा, नॉट क्लियर, तो जैसे मैं यहाँ पे गेट पे क्लिक करता हूँ तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। Obviously it will take some time. On the other side जब तक ये डाउनलोड हो रहा है, आपने यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं कि आपके पास Power BI की एक ऐप भी मौजूद है। आप अपने मोबाइल के अंदर भी इस ऐप को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। And then there are some other Power BI report builder as well, आप इससे रिपोर्ट भी बिल्ड कर सकते हैं। And there are some other tools as well. तो Power BI के बेबहा टूल्स आपको मिल जाएंगे और लोगों ने डिफरेंट किस्म की इसकी एक्सटेंशंस भी बनाई होंगी। सो जैसे ये मेरे पास यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा and then we will move further कि किस तरीके से इस डाउनलोडेड वर्जन को हम यूज़ कर सकते हैं for further installation and other purposes. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे यहाँ पे गेट पे क्लिक किया तो Power BI Desktop already मेरे पास यहाँ पे डाउनलोड होके इंस्टॉल हो चुका है। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि यहाँ पे आपके पास जब भी कोई चीज़ आप गेट करते हैं, गेट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाती है। आप यहाँ से भी उसे ओपन कर सकते हैं, या आप यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे अगर आप लिखेंगे Power BI Desktop तो ये यहाँ पे भी अवेलेबल होगा। So it's totally up to you कि आप कहाँ से इसे ओपन करना चाहते हैं। मैं यहीं से इसे ओपन कर लेता हूँ और ये मेरे पास इस तरीके से Power BI जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। जैसे ये मेरे पास ओपन हो रहा है, मैं आपको और भी इसकी Power BI की एक ऐप दिखा देता हूँ which is Power BI report builder, और मैं इसको भी यहाँ पे गेट कर लेता हूँ because we might need this in our upcoming lecture, ताकि आप ये दोनों जो है इसको इंस्टॉल कर लें। ठीक है, सो ये इस तरीके से हमारे पास इसका इंटरफेस जो है वो ओपन हो गया। You can actually look into this interface. आप क्या करेंगे, अब यहाँ से अपना साइन इन अकाउंट भी बना सकते हैं और यहाँ पे अपना ईमेल और बाकी चीज़ें डाल देंगे, जिससे क्या होगा, आप बेसिकली Power BI service को यूज़ कर पाएंगे, which is a kind of online platform जहाँ पे आप अपना Power BI को यूटिलाइज करने के बाद आप लोगों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। But that we will do later on. अभी के लिए इतना ही। आपने इंस्टॉल कर लिया होगा, आप यहाँ से इसको एक्सप्लोर करें, होम पे जाएं, चेक करें कि आपके पास कौन-कौन सी चीज़ें अवेलेबल हैं। यहाँ पे गेटिंग स्टार्ट पे क्लिक कर दें और यहाँ पे आपके पास इस तरीके से एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी जहाँ पे आके आप देख सकते हैं कि Power BI को किस तरीके से यूज़ करना है। होपफुली ये इंस्टॉलेशन का प्रोसीजर आपको समझ आया होगा और आपने इंस्टॉल कर लिया होगा। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको Power BI सिखा रहा हूँ। आप सीख रहे हैं ना? पक्की बात है? That's great. Write down in the comment section जैसे आप इंस्टॉलेशन कर लेते हैं Hashtag Power BI with Codanics आप ये लिखेंगे, that will help me to actually motivate myself I would say for the next lectures. इससे क्या होगा, हमें और भी एनर्जी मिलेगी और हम मिल के Power BI को मास्टर करेंगे। अपना ख्याल रखें। पूरे के पूरे कोर्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, which will help you to understand Power BI क्या है, क्यों है, कैसे यूज़ करना है और इसे मास्टर कैसे करना है। See you in the next one. अपना ख्याल रखिएगा।